हेलो फ्रेंज, वेलकम तो एट्वन्टीफो नॉलेज ए ओफिशल यूटूब चैनल, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आई बीपीस की नियू रिकुर्मेंट नोटिफिकेशन के ओनलाइन फॉर्म अपलाए प्रोसेस के बारे में, तो फ्रेंज यहां पर जो यह इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में, जोबरास्ता.com पर, जहां पर जाकर आप इसकी डेटेल्स को वरिफाए और चेक कर सकते हैं, अगर आप अप एप्लिकेबल हैं, एलिजीबल हैं, अपलाए करना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अपलाए कर पाएंगे, बात करेंगे इसके फॉर्म अपलाए प्रोसेस के लिए और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, ज इसके लिए आपको फ्रेंड से अपलाए लिंक पर किलिक करना है, जो कि जॉबरासा.com पर आपको इसका लिंक मिल जाता है, इसके बार आप आते हैं इस पोर्टल पर जहां से आप इसमें ऑनलाइन आविदन करना होगा, सबसे पहले देखें कि यहाँ पर रडिस्टेशन ट आपका फ्रेंड से मोबाइल नंबर दे सकते हैं, इसके बाद फ्रेंड से आपको यहाँ पर देनी है मेल आइडी, मेल आइडी मैं सेंपल के तरुपर लिख रहा हूँ, आपका जो एक्चुल आइडी है वो आपको देना होगा, जैसे आपकी मेल आइडी है, उसके बार कर देना है इसके बाद फैंस आपका देखिए जो रडिस्टेशन है वो कम्ट्रीट हो जाएगा रडिस्टेशन नंबर और पासवर्ड आपके मेल आईडी पर और आपके मॉबाइल नंबर पर आपको सेंड कर दिया जाएगा आप उसे नोट डाउन भी करना चाहें तो कर सकत आपको यहां से इसे कन्फर्म करेंगे कन्फर्म करने के बाद आपको न यह स्ट पर करना है इसके बाद के डिविव को उप कर सकते हैं अगर आप यहां पर ph candidate है तो नहीं है तो आप सिंप्ली नो करेंगे इसके बार फेंड से यहां पर देखिए नीचे आपको यहां पर कुछ और options दिये गए हैं इन में से आपका जो भी option applicable है उसे आप सेलेट कर सकते हैं चाइल्ड या या है एक सर्विस में आप उसकी जनकारी प्रोवाइड करेंगे इसके बार रिलीजन क्या है आपका रिलीजन देना है minority community से अगर belong करते हैं तो yes कर सकते हैं मतलब जैन, सिख, बौध, पार्सी, मुसल्मान तो yes कीजिए नहीं तो आप no करेंगे इसके लब आप government या फ्रेंस PSU में या फ्रेंस semi government में आप यहां पर work करते हैं तो yes या no आप यहां से कर सकते हैं इसके बार फ्रेंस से next option है have you appeared for CW, E, CRP, PO या MT earlier अगर आपने फ्रेंस से प्री एक्जाम जो है प्यो का वो दिया है तो आप yes कर सकते हैं कितनी बार दिया है जैसे आपने दो बार दिया है तो आप दो यहां एंटर करेंगे इसके बार आपको यहां पर control की दवानी है और उसके बार आपने कौन-कौन सा यहां पर जो exam है वो दिया है वो आप यहां पर इस तरह से सेलेक्ट कर सकते हैं इसके बार नेशनल्टी अप्शन है नेशनल्टी सेलेक्ट कीजिए इस्टेट या यूटी या incredibly जहां से अपना exam center लेना चाहते हैं इसके बार प्री एकजाम सेंटर आपको चूस करना है और उसके बार आपको मीन exam center चूस करना है फोटो आईडी आपको यहाँ पर देनी होगी तो इनमें से कोई भी एक फोटो आईडी प्रूफ आप दे सकते हैं आपको multiple options यहाँ पर देखे मिल जाते हैं तो आपके according जो भी option या ID कार आप देना चाहें वो आप ID कार दे सकते हैं और उस ID कार का नमबर इसके बार है date of birth तो date, month and year आपको देना होगा इसके बार आपको gender select करना होगा आपका धार कार नमबर, आपका pen कार नमबर आप यहाँ पर दे सकते हैं इसके बार अगर आप जुड़वा भाई भेहन है तो आप यहाँ पर yes या no करेंगे अगर आप yes करते हैं तो उनकी जानकारी प्रोवाइड कीजिए नहीं तो आप no करेंगे marital status क्या है वो आपको देना है और उसके बार आपको देना है आपका father name और उसके बार आपको देना है आपका mother name इसके बार next option है spouse ने मतलब पति या पतनी का नाम का तो अगर आपका यह applicable है तो आप इसकी जानकारी दे सकते हैं इसके बार है address option तो आपका friends से correspondence address क्या है पूरा address with district इसके बार आपको यहाँ पर state और आपका pin code है वो आपको यहाँ पर enter करना होगा अगर आपका present और आपका permanent same है address तो आप yes करेंगे अलाग अलाग है तो आप अलाग अलाग entry कर सकते हैं GST आपको चूज करनी है इसके बार आपको data को validate करना है validate का फाइदा यह है कि अगर कोई भी option आपका blank होगा तो आपको वहाँ पर देखिए 2023 से complete हो जानी चाहिए डिगरी आपकी इन में से कौन सी है वह आपको select करना है सब्जेक्ट या स्ट्रीम आपकी इन में से कौन सी है वह आपको select करना है date of passing आपको देना है मतलब आपने इसको कप पास किया है वह आप जानकारी provide करेंगे percentage of marks क्या है वो provide आपको करना है और division आपको यहां से select कर लेना है इसके बार PG degree है तो आप PG degree की जानकारी पोस्त कोई qualification है professional तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं computer की working knowledge आपको होनी चाहिए तो आप यस करेंगे अब इसमें से आपके पास क्या है certificate है तो certificate पजाए इसमें देखिए दो options है या language या फिर operation diploma कोई है तो आप diploma select कर सकते है डिगरी कोई है तो डिगरी select कर सकते है और आपने high school या college या इंस्ट्यूट में आपने आपने certificate पड़ा है computer subject पड़ा है तो आप उसे selected कर सकते हैं तो यह फ्रेंट से basic options है जो कि आपको देना होगा कोई basic certificate है तो आपके पास computer operation आप select कर सकते हैं इसके बाद working knowledge आपके पास है कोई मालीजिए आपके पास कोई भी work experience है तो आप यहाँ पर yes कर सकते हैं और yes तब करेंगे जब आप presently working है तो आप अपनी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं अगर आप presently working नहीं है या आपके प language known कौन कौन सी language आप जानते हैं कम से कम एक language आप यहाँ enter कीजिए read write और speak करने के लिए और उसके बाद यहां से data को validate कीजिए validate करने के बार या verify करने के बार आप data को save and nest कर सकते हैं save and nest करने के बार आता है friends आपके सामने देखिए bank preference option अब यह क्या है तो friends यहाँ पर आपको preference देनी होगी इसके लिए friends आप jovrasa.com पर या friends video description में जो notification दिया गया है वहाँ पर जा सकते हैं number of vacancies आपको यहाँ पर दी गई है किस bank में कितनी कितनी vacancies है पर कोशिश कीजिए सारे bank जितने भी आपके यहाँ पर है उनको आप friends जो है preference में रखें तो आप अपने according जो भी bank को सबसे पहल देनी होगी इसके बाद दुबारा से validate कीजिए और validate करने के बाद save and next app कर सकते हैं यहाँ पर आता है आपका preview section तो इसमें friends जो भी details आपने फिल की है वो आप चेक कर लें आपको यहाँ से I agree करना है और उसके बाद दो option है कि आपने जो नाम फिल किया है वो आपके ID proof के साथ match करता है तो आप इस option को select करेंगे और अगर यह match नहीं करता है तो friends एक documentary proof आपको friends एक्जाम सेंटर पर show करना होगा तो उस condition में आप इसे select करेंगे तो आपका नाम सेम है तो आप इस option को select कर सकते हैं और एक बाद ध्यान से check जरू कर लें कोई भी गलती है बैक जाकर उसे सह करने क्योंकि यहां से complete registration करने के बार आप इसमें कोई भी edit नहीं कर पाएंगे इसके बार friends आता है option left thumb impression का तो left thumb impression upload कीजिए इसके बार friends है hand and declaration है तो इसका format jobrasa.com पर मैंने आपको provide किया हुआ है आप चेक कर सकते हैं और इसके लिए भी आपको यहां पर देखिए size वगेर आ आपको browse पर click करना है file को select करना है और उसके बार आपको यहां पर देखिए आपको जो option है वो मिल जाएगा और उसके बार आप इसे upload यहां पर कर देंगे upload करने के बाद friends है आपको simply जो भी capture code दिया गया है यह capture code fill करना है और save and nest कर देना है save and nest करने के बार आता है आपका nest option जो की है payment का payment करने के लिए आपको इस capture code को fill करना है यहां से data को submit करना है उसके बार आपको okay कर देना है इसके बाद देखिए जो आपका payment gateway है वो फ्रेंड से open हो जाएगा और payment gateway ऑपन होने के बाद आपको फ्रेंड से आपकी जो details है जैसे credit card है तो credit card की debit card है और debit card की net banking है तो net banking की UPI से करना चाहे तो UPI से आप जैसे भी पेमेंट करना चाहें कर सकते हैं यहाँ पर फैंस से पेमेंट रवाप मेंट करते हैं और पेमेंट आपका verify हो जाता है तो उसके बाद यहाँ से रिडार्ट कर दिया जाएगा इसके जब आप प्रिंट एप्लिकेशन पर किलिक करते हैं तो आप अपना जो एप्लिकेशन प्रिंट आउट है वो सेव कर लेंगे तो यहां पर मैंने आपको सारी प्रोसेस बता दी है कैसे आप IBPS PO का ओनलाइन फॉर्म अप्लाइए कर सकते हैं स्टेप बाइस प्रोसेस के बारे में अगर आपको हमारी अप्डेट पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राब में जरूर कीजिए और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रही हमारे साथ देखते रही हमारा यूटीब चैनल एलास थैंक्स पूर वाचिंग